Hello guys welcome to MovieStation Farhan Firoz quick updates के साथ हाजिर है। So guys Jackie Chan and Chris Tucker पूरे पंद्रह साल बाद एक बार फिर से बड़े पर्दे पे एक साथ नजर आने वाले हैं। जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ Rush Hour 4 की। सो गाइस पंद्रह साल के बाद फिर से Rush Hour 4 बनने जा रही है। जैकी चैन एंड क्रिस टकर ने Rush Hour one two and three में बहुत कमाल की परफॉर्मेंस दी थी। एक्शन एंड कॉमेडी का पावर पैक था। देखते हैं कि इस बार जैकी चैन एंड क्रिस क्या धूम मचाते हैं। जैकी चैन की लास्ट मूवी 2020 में वैनगार्ड भी कोई ख़ास बिजनेस ना कर पाई और आईएमडीबी ने उसे 4.7 रेटिंग दी थी। पिछले कई सालों से जैकी चैन कोई अच्छी मूवीज ना दे सके। किंग न्यूज़ ये भी है कि इस बार Rush Hour one two three के डायरेक्टर ब्रैड रेटनर को भी लात मार दी है। खैर जो भी है, जैकी चैन एक वर्ल्ड सुपरस्टार हैं और उनकी फ़ैन फॉलोइंग कम नहीं हुई। मेरा, आपका और हम सबका बचपन उनकी मूवीज़ देख के ही गुजरा है। Martial arts and kung fu gymnastic और रियल स्टंट की बात हो तो पहला नाम जैकी चैन का ही आता है और बहुत लोग उन्हें फॉलो भी करते हैं। याद रहे गाइस कि जैकी चैन ने अपना डेब्यू 1980 में आई मूवी द यंग मास्टर से किया था और अब वो 68 इयर्स ओल्ड हो चुके हैं। सो गाइस मुझे, आपको और हम सबको जैकी चैन की मूवी Rush Hour 4 का बहुत बेसब्री से इंतज़ार है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you.